Hello friends, welcome to civil engineer C O seven YouTube channel. Friends, हमारा आज का टॉपिक है Fibre reinforced concrete, यानी कि Fibre reinforced concrete क्या होती है और इसको क्यों यूज़ किया जाता है, इस बारे में आपको बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी दबा दें, जिससे कि हर एक न्यू वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे और इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आता हूँ अपने मैं टॉपिक की ओर, Fibre reinforced concrete. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि concrete एक कंपोजाइट मटेरियल है, ठीक है, जो कि concrete is good in compression but don't resist tension, यानी कि कंप्रेशन, कंप्रेशन जोन में तो ये काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन टेंसाइल जोन जो इसका होता है ये उसके लिए गुड रेसिस्टेंस नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए हम concrete में क्या करते हैं कि फ़ाइबर हम यूज़ करते हैं, और ये क्यों यूज़ करते हैं तो आगे देखिए फ्रेंड्स, ये एक समझ लीजिए एक बीम है हमारी, ठीक है, उसके ऊपर ये लोड आ रहा है, तो ये नीचे से ये देखिए ये टेंसाइल जोन में ये यहाँ पर से क्रैक हो जाती है और कंप्रेशन जोन में ये ठीक रहती है, इसमें कोई मतलब कि फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। और ये सिंपली सपोर्टेड बीम का मैंने ये एग्जांपल लिया हुआ है, और ये लोड की वजह से ये ऊपर का हिस्सा ये इसका सिकुड़ जाता है, मतलब कि अंदर की ओर सिकुड़ जाता है और नीचे का फैलता है, जिसकी वजह से ये क्रैक नीचे आ जाता है, ठीक है। तो अगर इसमें हम अगर स्टील प्रोवाइड नहीं करेंगे तो ये नीचे से क्रैक हो जाती है। और मान लीजिए बहुत सी जगह ऐसी होती है जहाँ पर हम स्टील प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं, यानी कि वहाँ पर हमें थिक concrete हमें यूज़ करनी होती है, तो वहाँ पर हमें क्या करना होता है कि फ़ाइबर, फ़ाइबर यूज़ करना होता है concrete में। तो ये देखिए, अब मैं आपको एक और एग्जांपल दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये मैंने एक एग्जांपल लिया हुआ है बीम का, ठीक है, उसमें ये ऊपर से लोड आ रहा है, तो यहाँ पर इसमें हमने ये reinforcement प्रोवाइड किया हुआ है स्टील, ठीक है, ये मैंने यहाँ पे फिगर में दिखाया है। तो ये इसको हम क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि ये कम टेंसाइल जोन जो होता है वहाँ पर इसमें क्रैक आ जाता है जब ऊपर से लोड आता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या यूज़ करते हैं, reinforcement स्टील प्रोवाइड कर देते हैं। लेकिन अब बहुत सी जगह पर हम क्या करते हैं कि हमें थिक concrete यूज़ करना होता है, तो वहाँ पर हम स्टील का यूज़ नहीं कर पाते हैं, तो इसलिए वहाँ पे हम फाइबर यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अब आगे देखिए, तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे थिक concrete ये इसमें यूज़ की हुई है, ठीक है। जब इसमें अगर हम फाइबर नहीं प्रोवाइड किए रहेंगे तो ये देखिए यहाँ पर इसमें क्रैक आ जाएगा, ठीक है। और जब इसमें हम फाइबर यूज़ किए रहेंगे तो क्या होगा, तो वो देखिए विदाउट फाइबर हमारी ऐसी हो जाएगी, नीचे से यहाँ पर से क्रैक आ जाएगा इसके टेंशन जोन में, ठीक है। और इसमें जब हम फाइबर यूज़ कर देते हैं तो इसका टेंशन जोन में देखिए कोई भी क्रैक नहीं आएगा और ये सेफ, सेफ रहेगी, ठीक है, थिक concrete जो भी हम यूज़ कर रहे होंगे। और ये देखिए यहाँ पर मैंने ये ग्राफ भी बनाया हुआ है, ठीक है। ये इसका स्ट्रेस लेवल है इधर की ओर वाई एक्सेस पे, और ये स्ट्रेन है एक्स एक्सेस पे, ठीक है। जब हम विदाउट फाइबर के जब हम कंक्रीटिंग करते हैं तो इसमें सडनली क्या होता है, यहाँ पर ये देखिए ये फेलियर हो रहा है, ठीक है, सडन, सडनली फेलियर हो जाता है। और लेकिन जब हम इसमें फाइबर यूज़ करते हैं तो क्या होता है, concrete के अंदर डक्टिलिटी बढ़ जाती है, ठीक है। जो concrete हो गई हमारी उसके अंदर डक्टिलिटी बढ़ जाएगी और इसकी डिटेलनेस घट जाती है, ठीक है, जिसकी वजह से ये हमारी ये देखिए ये इसका रेशियो देखिए ऐसे हो जाएगा, ठीक है।
अब बात आती है कि हम फाइबर concrete हम कैसे बनाते हैं, तो वो देख लीजिए। फाइबर concrete बनाने के लिए हमें सीमेंट, ठीक है, ये तो आपको पता ही होगा concrete हम कैसे बनाते हैं, सीमेंट, वाटर, एग्रीगेट, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं, फाइबर concrete बनाएंगे, उसके अंदर हम फाइबर ऐड कर देते हैं। वो फाइबर कितना ऐड करते हैं, zero point one two three percent, ठीक है, यानी कि जो यूज़ कर रहे होंगे हम सीमेंट, वाटर, एग्रीगेट का ज़ीरो पॉइंट वन से थ्री परसेंट तक हम फाइबर मिक्स कर देते हैं इसमें, ठीक है, तो हमारा फाइबर concrete बन जाएगी। और इसमें हम इस एग्जांपल आप देख लीजिए क्या क्या यूज़ करते हैं। जैसे ये, ये देखिए, ये स्टील फाइबर, ठीक है, ये एग्जांपल में आप देख रहे होंगे फिगर में भी। और इसके बाद ये ग्लास फाइबर, ठीक है, ग्लास फाइबर भी हम यूज़ करते हैं। फिर नायलॉन फाइबर है, नायलॉन फाइबर भी यूज़ किया जाता है। उसके बाद है नेचुरल फाइबर, नेचुरल फाइबर भी यूज़ किया जाता है, एसेट्रा, यानी कि बहुत से फाइबर और भी यूज़ किए जाते हैं जगह के हिसाब से, ठीक है। तो ये थे एग्जाम्पल फाइबर के कौन कौन से हम Fibre reinforced concrete बनाने में यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स अब बात आती है ओरिएंटेशन ऑफ फाइबर, ठीक है। तो ओरिएंटेशन ऑफ फाइबर आप देख लीजिए, पैरेलल यूज़ किया हो सकता है यूज़, ठीक है इसका, और परपेंडिकुलर भी यूज़ हो सकता है, और रैंडमली भी हम फाइबर को यूज़ करते हैं फाइबर concrete में, ठीक है। तो ये था इसका ओरिएंटेशन ऑफ फाइबर। अब देखिए वाई फाइबर्स आर यूज्ड, यानी कि हम फाइबर यूज़ क्यों करते हैं, तो इसके कई पॉइंट्स हैं। वाई फाइबर आर यूज्ड, तो नंबर वन है fibre is to bridge the crack that develop in concrete, यानी कि ये एक ब्रिज की तरह वर्क करता है concrete के क्रैक को जोड़े रखने, यानी कि क्रैक को रोकने के लिए, ठीक है, एक ब्रिज की तरह वर्क करता है, ठीक है। और इसके बाद डक्टिलिटी को इंक्रीज़ करता है, ये जो concrete की डक्टिलिटी होती है उसको काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ कर देता है। तो फ्रेंड्स इसके बाद है point number three, considerably improvement in the post cracking behaviour of concrete connecting fibre due to both plastic shrinkage and drying shrinkage, ठीक है। इसकी वजह से जो यानी कि plastic shrinkage and drying shrinkage की वजह से जो क्रैक्स होते हैं उसको रेसिस्ट करता है, ठीक है। और इसके बाद है पॉइंट नंबर फोर, परमेबिलिटी को डिक्रीज़ करता है, यानी कि ये वाटर प्रूफिंग को इसकी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ कर देता है, इसको वाटर को रोकता है इसके अंदर आने से, ठीक है। इसके बाद है point number five, resistant to impact load, ये लोड इसको ये इंक्रीज़ करता है, ठीक है, इंक्रीज़ कर देता है, उसकी वजह से जो लोड सहने की क्षमता होती है concrete की ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए clear disadvantages of fibre reinforced concrete, तो ग्रेटर रेडिएशन ऑफ वर्केबिलिटी होती है, ठीक है, और हाई कॉस्ट ऑफ मटेरियल, यानी कि इसकी जो मटेरियल की कॉस्ट होती है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, ठीक है, यूज़ करने से। Application of fibre resistant concrete, तो इसे कहाँ कहाँ यानी यूज़ किया जाता है, तो रनवे में, ठीक है, एयरपोर्ट में यूज़ किया जाता है, पार्किंग एक्सेट्रा, और tunnel lining and slope stabilization, यानी कि टनल के वर्क में और स्लोप जो होता है, आपने हाईवेज वगैरह पे देखा होगा स्लोप भी बनाए जाते हैं यानी उनके साइड वगैरह में, तो उसके लिए भी यूज़ किया जाता है। उसके बाद डैम एंड हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर, यानी कि डैम्स में और हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर जो होता है उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है। और लास्ट है पाइप्स मैनहोल, ठीक है, यानी कि पाइप्स और मैनहोल में भी इसका यूज़ किया जाता है एक्सेट्रा।
ठीक है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमें comment करके ज़रूर बताएं ये वीडियो आपको कैसी लगी है। और इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी दबा दें जिससे कि हर एक नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। Thank you so much.